Hello friends, welcome back to your channel. So जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पे हम डॉलर इंडेक्स, गोल्ड और सिल्वर के इंटरडे टारगेट्स मार्क करते हैं। तो अगर हम आज के लिए बात करें तो यहाँ से देखिए मार्केट ने से पहले, सबसे पहले बाई साइड का ट्रेड एक्टिविटी या फर्स्ट टारगेट हिट किया है यहाँ पर। उसके बाद से मार्केट नेगेटिव होती चली गई। आप देख सकते हैं यहाँ पे नेगेटिव व्यू रहा है, यहाँ पे मार्केट काफ़ी स्ट्रांगली नीचे की तरफ गिरी है, लेकिन इसके बाद मार्केट ने अपसाइड का मूवमेंट लेना शुरू कर दिया। ऑल्दो हमने यहाँ पे सेल साइड का एक ट्रेड मार्क कर रखा था hundred two point two five nine तक का, लेकिन मार्केट ने यहाँ से गिरने के बाद वापस अपसाइड का मूवमेंट लेना शुरू कर दिया इसने। रीज़न इसका ये है कि अ, इस टाइम पे साढ़े बारह के बाद जो है मार्केट में एक न्यूज़ आई जिसके अकॉर्डिंग यूरोप का, फ्रेंच का, फ्रांस का डाटा आया। और ये डाटा किस तरह का था, इसमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट का, जैसा हमने आज आपको अपडेट किया था टेलीग्राम चैनल पे, यूएस का एक्सपोर्ट इंपोर्ट का डाटा था, इसी तरह फ्रा-, फ्रांस का जो है एक्सपोर्ट इंपोर्ट का डाटा आया, जिसमें एक्सपोर्ट थोड़े से बढ़े हैं लेकिन इंपोर्ट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़े हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, देखिए मैंने आपको कल भी बताया था कि अगर इंपोर्ट ज़्यादा बढ़ते हैं तो उस देश की जो इकोनॉमी है वो कमज़ोर होती है, क्योंकि अगर आप इंपोर्ट कर रहे हैं तो आप सामान ज़रूर खरीद रहे हैं, लेकिन आपकी जो करेंसी है, आपका जो पैसा है वो बाहर जा रहा है, तो वो देश के लिए ज़्यादा अच्छा एक न्यूज़ नहीं होती है। तो इम्पोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़े हैं और जबकि एक्सपोर्ट भी बढ़े हैं लेकिन बहुत थोड़े से बढ़े हैं। इसकी वजह से यूरोप जो है थोड़ा सा कमज़ोर हो गया, यूरोप की करेंसी कमज़ोर हो गई, और यूरोप की करेंसी कमज़ोर होने के अगेंस्ट जो यहाँ पे इम्पैक्ट पड़ा है डॉलर इंडेक्स में, वो मजबूत हो गया। तो ये यहाँ से अपसेट का मोमेंट आप यहाँ से यहाँ तक का देख सकते हैं कि साढ़े चार बजे वाली कैंडल है, यहाँ तक ये जो तीन चार कैंडल्स बनी है, ऑल्दो ये वीक कैंडल्स बनी है, आप देख सकते हैं कितनी लंबी लंबी विक बनी है, ये थोड़ी सी बुलिश बनी है, लेकिन इसने इसका अपना जो रेजिस्टेंस है उसको तोड़ा नहीं। उसके बाद एक डोजी बना, उसके बाद एक लॉन्ग विक्ड बियरिश कैंडल बनी, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग बना हुआ था। और इस टाइम पे देखिए हम वेट कर रहे थे, मार्केट जो है पूरा वेट कर रही थी कि अभी जो है डाटा आने वाला है, छः बजे जो है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का डाटा आने वाला था यूएस का, और वो आया इस कैंडल के ऊपर। और इस कैंडल पे जो डाटा है वो हमने टेलीग्राम चैनल पे आपको छः बजे आपको अपडेट भी किया था और आपको बताया भी था कि व्यू पॉइंट क्या रहेगा, डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो काफ़ी बुलिश था इम्पैक्ट यहाँ पर, और डाटा भी काफ़ी बुलिश था क्योंकि एक्सपोर्ट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़े हैं और इम्पोर्ट्स घटे हैं। ठीक है, तो ये एक बड़ी अच्छी न्यूज़ हो गई यूएस के लिए, डॉलर इंडेक्स के लिए। तभी यहाँ पे पॉजिटिविटी हमें नेक्स्ट तीन चार कैंडल्स आप देख सकते हैं यहाँ तक मार्केट गई है, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग व्यू यहाँ पर रहा है। अभी यहाँ पे बेरिश कैंडल बन रही है और ये बेरिश कैंडल जो है थोड़ा सा नेगेटिविटी ला सकती है मार्केट में, क्योंकि ये जो तीन कैंडल्स का जो क-, ये जो कॉम्बिनेशन बन रहा है ना, ये नेगेटिव कॉम्बिनेशन है। ये जो पेयर बन रहा है तीनों का, ये नेगेटिव है। ठीक है, तो इसकी वजह से नेगेटिविटी हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो अदरवाइज ये आज के मोमेंट रहा है, इनके पीछे मोमेंट कैंडल्स के पीछे जो यू न्यूज़ रही है या फैक्टर्स रहे हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं। यहाँ से मार्केट क्यों रेजिस्टेंस ले रही है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट पहले भी स्ट्रांगली रेजिस्टेंस ले चुकी है, अदरवाइज मार्केट इससे भी ऊपर जा सकती थी, लेकिन जैसे आप और हम ट्रेड कर रहे हैं, वैसे बहुत पूरी दुनिया जो है ट्रेड कर रही है। दुनिया को पता है कि यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस क्रिएट है, तो यहाँ पे आकर मार्केट में उन्होंने अपने जो जो भी उन्होंने बाइंग कर रखी थी डॉलर इंडेक्स की, वो यहाँ पर आकर उन्होंने सेल कर दी, क्योंकि इससे ऊपर जो जाना था वो पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम लग रही थी, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है। तो लोगों ने यहीं पर आकर अपनी जो है प्रॉफिट बुकिंग कर ली और इसी की वजह से यहाँ पे नेगेटिव हमें कैंडल देखने को मिली है। तो ये कैंडल बनने का, ये जो वीक कैंडल बनी है या रेजिस्टेंस लेने का ये रीज़न रहा है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए कि किस वजह से मार्केट में किस तरह का मूवमेंट आ रहा है, तो उसी हिसाब से हम जो है नेक्स्ट ट्रेड भी प्लान कर सकते हैं। हमारे लिए ईजी हो जाता है अगर हम समझ के करेंगे कि मार्केट में किस तरह का एक इमोशन चल रहा है और किस तरह की न्यूज़ चल रही है और कैसा हमारे पास टेक्निकल सपोर्ट या रेजिस्टेंस यहाँ पर क्रिएट हो रखा है। तो अभी हम बात करते हैं कल के लिए। देखिए कल के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा नहीं आ रहा है, छोटा छोटा सा डाटा, बहुत ही ज़्यादा छोटा सा डाटा है, ज़्यादा इम्पैक्टफुल भी नहीं है, लेकिन इंडिया के लिए है। इंडिया का 10 बजे जो है इंटरेस्ट रेट का डिसीजन आने वाला है, तो निफ्टी में, बैंक निफ्टी में और हमें स्टॉक्स में उस टाइम पे अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो लेकिन अदरवाइज डॉलर इंडेक्स की बात करें तो कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग डाटा हमारे पास नहीं है जो कल हमें इम्पैक्टफुल ट्रेड दे सके। तो हमारे पास एक डिसिसिव लेवल रहेगा 102.498 का लेवल, दूसरा रहेगा 102.554 का लेवल। इसको आप ब्लैक मार्क कर लीजिए, थोड़ा सा हम इसको ऊपर ड्रैग कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है। अगर मार्केट सेल साइड का ट्रेड एक्टिवेट करेगी तो फर्स्ट टारगेट रहेगा हमारा 102.400। उसके बाद देखिए आज मार्केट ने जहां सपोर्ट लिया है उसको हमें मार्क करना होगा, ये हमारे लिए नेक्स्ट लेवल रह जाएगा। तो नेक्स्ट टारगेट रहेगा 102.309, 102.259 और 102.101। ये रहेंगे हमारे सेल साइड के टारगेट्स। बाई साइड की अगर हम बात करते हैं तो हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा 102.619, 102.703, 102.897। पिवट्स ऑन करके देखते हैं एक बार, पिवट्स यहाँ पे देखना ज़रूरी है क्योंकि देखिए बहुत बड़ा गैप है, तो पिवट्स देख लेते हैं। कहीं पे हमारे को देखिए पिवट यहाँ पे बहुत दूर है, बहुत डिस्टेंस है, तो ये हमें कोई हेल्प नहीं कर रहा है, इसको हम क्लोज कर देंगे। ये हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा 102.897 और 102.999। ये हमारे बाई साइड के टारगेट्स रह सकते हैं। इसके साथ ही हम बात करेंगे गोल्ड की। देखिए डॉलर इंडेक्स मजबूत हुआ है तो गोल्ड ऑब्वियसली बात है कमज़ोर होना था, और ये हमने एक बॉक्स भी क्रिएट किया था, हमने कहा था कि ये बॉक्स टूटा तो अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, और आप देख सकते हैं यहाँ पे बॉक्स ने तोड़ने की कोशिश करी, यहाँ पे भी तोड़ने की कोशिश करी स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ, फिर यहाँ पे टूटा मार्केट ने और उसके बाद यहाँ से मार्केट ने स्ट्रॉन्ग सेल साइड का मूव लिया और मार्केट स्ट्रॉन्गली नीचे गिर गई। तो काफ़ी अच्छा इम्पैक्टफुल ट्रेड हमें यहाँ पे बॉक्स ने भी दिया है। बॉक्स अब इरेज कर देते हैं। बॉक्स के ऊपर हमने एक स्ट्रैटेजी जो है आपके साथ शेयर कर रखी है, ऑल्दो वे स्ट्रैटेजी जो है मेरी स्ट्रैटेजी नहीं है, वो निकोलस डार्वस की स्ट्रैटेजी है जो उन्होंने यूज़ करी थी और उसके स्ट्रैटेजी के बेसिस पर उन्होंने बहुत बहुत पैसा कमाया था। तो एक छोटे से जगह पर ये डांसर थे, वहाँ से इन्होंने शुरुआत करी और बहुत बढ़िया इन्होंने परफॉर्म किया। उनके काफ़ी इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजीज के ऊपर बुक्स भी हैं, पेपर्स भी हैं, रिसर्च पेपर्स भी हैं। आप थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे तो आपको डारवास बॉक्स थ्योरी के नाम से आपको गूगल पे कहीं पे भी मिल जाएगा। अदरवाइज इस थ्योरी के बेसिस पर हमने एक वीडियो भी अपलोड कर रखी है जो जिसमें हमने थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझाया हुआ आपको कि किस तरह से ये डारवास बॉक्स थ्योरी काम करती है। तो बहुत आ, पुराने टाइम पर इन्होंने ये स्ट्रैटेजी का यूज़ किया और बहुत बढ़िया से प्रॉफिट कमाया इन्होंने। तो अब हम चलते हैं आगे डॉलर गोल्ड के लिए, टारगेट्स के लिए। तो एक बार डे के चार्ट पे स्विच करेंगे और देखिए यहाँ से डॉलर गोल्ड जो है नेगेटिव होता चलता दिख रहा है हमें। अब देख सकते हैं यहाँ से मार्केट पॉजिटिव बनी हुई है, यहाँ से देखिए, यहाँ से देखिए, यहाँ से अपसाइड भी जाती हुई नजर आ रही है और यहाँ से थोड़ी सी नेगेटिविटी बनी। और आज की कैंडल ने जो है ये अगर आपने एक इमेजिनरी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी होगी तो आपको पता चल गया होगा कि आज की कैंडल ने इस ट्रेंड लाइन को तोड़ने की पूरी पूरी कोशिश में है। तो एक बार यहाँ से लाइन ड्रॉ करते हैं, ये देखिए तोड़ने की कोशिश में है ये, अभी तोड़ी नहीं है, बहुत पास पहुंच चुकी है इस ट्रेंड लाइन पर। यहाँ से आप देख सकते हैं सपोर्ट ले रही है, यहाँ पे काफ़ी बार सपोर्ट, काफ़ी दिनों से सपोर्ट ले रही है। तो अब हम आवरली चार्ट पे स्विच करेंगे। एक व्यू पॉइंट मिल गया हमें लॉन्ग टर्म का डे के चार्ट पे। अब ये ट्रेंड लाइन जो है ये अब हमें सपोर्ट देने वाली है, ठीक है। तो अब हमें यहाँ से बहुत इजीली मार्किंग मिल जाएगी। फर्स्ट हमारे को एक डिसिसिव लेवल मार्क करना है 2613 का। अगर 2613 को मार्केट अपसाइड पे ब्रेक करती है तो 2620, 2625, 2632, एक लेवल और मार्क करेंगे 2636, ये हमारे बाई साइड के टारगेट्स रह सकते हैं। सेल साइड पे थोड़ा सा डिफिकल्ट है क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लाइन है ये ट्रेंड लाइन जो है, बहुत दिनों तक इसने सपोर्ट दिया है मार्केट को। अभी हमने हिस्ट्री में चेक भी किया था। तो अगर इसको ब्रेक कर देती है तो 2605 हमारा फर्स्ट टारगेट रह सकता है, लेकिन इसके नीचे सस्टेन करने के लिए मार्केट को बहुत स्ट्रेंथ चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा कॉशियसली प्लान करना पड़ेगा। अगर कोई अच्छी न्यूज़ है तब हम इसमें सेल साइड पे ट्रेड में सस्टेन कर सकते हैं, या फिर अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तब आप इसमें सेल साइड पे रहिएगा, अदरवाइज आप सेल साइड को अवॉइड कीजिएगा। 2591, 2586 और 2578 हमारे सेल साइड के टारगेट्स रह सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है, थोड़ा सा भी डर है तो लालच में मत आइएगा, क्योंकि ट्रेडिंग जो है वो लालच के साथ नहीं की जा सकती है, ठीक है। तो इसके लिए अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है, थोड़ा सा भी डर है, आप रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आप सेल साइड में गोल्ड में ट्रेड प्लान मत कीजिएगा, अवॉइड कीजिएगा। तो हम बात करते हैं सिल्वर की। XAUUSD के टारगेट्स भी मार्क करते हैं यहाँ पर हम। देखिए स्ट्रॉन्ग सेल साइड का हमें ट्रेड देखने को मिला है। मार्केट कॉन्टिन्यूटी में नीचे की तरफ गिरी है, जैसा हमें गोल्ड में देखने को मिला सेम वैसे ही हमें सिल्वर में भी देखने को मिला है। तो मार्किंग करते हैं यहाँ पर हम सबसे पहले।
डिसस एक बार डे के चार्ट पे चलते हैं और ड्राइंग्स ऑफ करते हैं, इसमें भी देखते हैं क्या मूवमेंट आया हुआ है। इसमें भी देखिए आप इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करेंगे ना, यहाँ से अगर आप यहाँ से ड्रॉ करते हैं, ये देखिए काफ़ी ऊपर है वैसे तो, अभी काफ़ी डिस्टेंस है इस ट्रेंड लाइन से, लेकिन काफ़ी पास पहुँच चुकी है। ठीक है, अब हम आवरली चार्ट पे स्विच करते हैं और चलते हैं अपने एरिया पर जहाँ पर मार्केट काम कर रही है। पिवट्स भी एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए एस टू है, ये हम अगर इग्नोर कर देते हैं और मार्केट यहीं से सपोर्ट लेकर चली जाते हैं ना तो हमारे लिए बहुत नुकसान हो जाता, तो इसको मार्क कर लेंगे हम। पिवट्स अब हम ऑफ कर देंगे। डिसेसिव लेवल मार्क करेंगे अब हम। Thirty point three eight buy side का डिसेसिव लेवल रहेगा। अगर मार्केट बाई साइड पे ट्रेड एक्टिवेट करती है तो thirty point five three, thirty point seven eight, thirty point nine zero और थर्टी वन पॉइंट ज़ीरो सिक्स ये रहेंगे हमारे बाई साइड के टारगेट्स। सेल साइड पे अगर मार्केट ट्रेड एक्टिवेट करती है, कैसे करेगी एक्टिवेट? अगर ये जो कैंडल है बीस मिनट बचे हैं वैसे उसको, लेकिन ज़्यादा वॉल्यूम भी नहीं आया है और बॉडी का जो स्ट्रक्चर है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो अगर फिर भी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल मिल जाती है तो thirty point one one, twenty nine point nine four और ये ट्रेंड लाइन, ये हमारा जो है सपोर्ट लेवल रहेगी लास्ट। ठीक है, तो अगर ट्रेंड लाइन के देखिए बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि मार्केट बिल्कुल ट्रेंड लाइन को टच करके ही रिवर्सल लेगी, मार्केट ट्रेंड लाइन के आसपास से भी रिवर्सल ले सकती है। तो अगर आप ट्रेंड लाइन के पास पहुंच जाते हैं तो आप ट्रेंड लाइन के हिट होने की वेट बिल्कुल भी मत कीजिएगा, आप जल्दी से जल्दी ट्रेंड लाइन के पास ही एग्जिट कर दीजिएगा। आप सफिशिएंट प्रॉफिट निकालिए और मार्केट से एग्जिट कर जाइए, यहाँ पर आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है, रिस्की रह सकता है, काफ़ी रिस्की रह सकता है। अब बात करते हैं सिल्वर एम सी एक्स की। आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमारे पास सेल साइड का मूव आया है, बहुत बढ़िया हमें ट्रेड देखने को मिला है। और ये हम बात बहुत बार डिस्कस भी कर चुके हैं कि अगर डॉलर इंडेक्स मजबूत होगा तो गोल्ड और सिल्वर जो है हमारा कमज़ोर हो जाएगा, और डॉलर इंडेक्स कमज़ोर होगा तो गोल्ड और सिल्वर हमारे मजबूत हो जाते हैं। तो सेम चीज़ हुई है, डॉलर इंडेक्स मजबूत हुआ है इसीलिए गोल्ड और सिल्वर में गिरावट देखने को मिले है, बहुत स्ट्रॉन्ग गिरावट देखने को मिले है। अब देखिए बाई साइड अगर मार्केट मूव करती है 88, ये हमारे दो डिसिसिव लेवल हैं, 88,757 और 88,346 का लेवल। अगर बाई साइड पे ट्रेड एक्टिवेट होता है तो 89,100 फर्स्ट, 89,381 सेकंड, 89,752 और 90,322 ये हमारे बाई साइड के ट्रेड्स रहेंगे। step-by-step आप इसमें ट्रेड ले सकते हैं। अगर आपको डर लग रहा है किसी भी लेवल पर आकर, जिस भी लेवल पर आप मार्क कर रखा है हमने ये लेवल्स, उस पर आकर आप एग्जिट कर सकते हैं। नेक्स्ट ट्रेड अगर आपने एंट्री करनी है तो जब उस नेक्स्ट लेवल को तोड़ेगा, उस लेवल को तोड़ेगा स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ, तब आप नेक्स्ट ट्रेड में एंट्री ले सकते हैं। ठीक है, तो 88,016 हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा। 87,594 ये देखिए पिवट्स ऑन किया और ये देखिए एस टू, एस टू हमें डिस्टर्ब करने के लिए यहाँ पे बीच में ही है, ये हमें तंग कर सकता है और ये हमारे जो टारगेट है इसको भी थोड़ा सा छोटा कर रहा है। तो 88,016 के बाद 87,799, 87,594 और 87,000 फोर्टी फाइव हमारा लास्ट टारगेट रहेगा। और ये वैसे अच्छी बात है कि छोटा टारगेट यहाँ पे हमें मिल रहा है, क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया था गोल्ड में नेगेटिविटी बनी हुई है, लेकिन ट्रेंड लाइन है जो सपोर्ट दे रही है, तो सेल साइड पे अगर जाते हैं तब भी हमें छोटे ट्रेड्स ही प्लान करने हैं, वो हमारे ज़्यादा बेटर रहेंगे। तो इन चीज़ों का आप ध्यान में रखिएगा। और न्यूज़ के लिए ज़्यादा सच कोई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग न्यूज़ नहीं है। और अगर आप ट्रेड प्लान करना चाहते हैं, आप ट्रेड नहीं कर रहे हैं अगर, तो ट्रेड करना शुरू कीजिए, क्योंकि हम आपको पूरा सपोर्ट दे रहे हैं। टेलीग्राम पे हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि टाइम टू टाइम आपको अपडेट्स दे सकें, टेक्निकल एनालिसिस हम आपको दे रहे हैं, फंडामेंटल्स हम आपको दे रहे हैं, हम आपको जितना पॉसिबल हो सके उतनी इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं। तो उसके बाद भी अगर आप ट्रेड प्लान नहीं कर रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए छोटे-छोटे ट्रेड्स प्लान करना शुरू कीजिए। तो आप एक्सनेस पे अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग के कोई चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अकाउंट ओपन कीजिए, अकाउंट ओपनिंग का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। अगर उसके बाद आपको डर लगता है तो आप पेपर ट्रेडिंग शुरू कीजिए, थोड़ा थोड़ा सा ट्रेड लेना शुरू कीजिए, पेपर ट्रेडिंग करना शुरू कीजिए। इन्वेस्टमेंट अगर आपने शुरू करनी है तो आप थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट से शुरू कर सकते हैं, जैसे AUD USD, ये जो पेयर है, करेंसी पेयर है AUD USD का, ऑस्ट्रेलियन डॉलर और यूएस डॉलर का, ये बहुत ही छोटे अमाउंट से शुरू हो जाता है, यानी कि बहुत थोड़ी इन्वेस्टमेंट मांगता है और थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट के साथ ही आप अपने ट्रेड को यहाँ पे प्लान करना शुरू कर सकते हैं। तो AUD USD में अगर आपको ट्रेड लेना है, अब आप कहेंगे कि भी टारगेट्स हम देते नहीं है AUD USD के, तो लेकिन हम डॉलर इंडेक्स के टारगेट्स देते हैं। देखिए डॉलर इंडेक्स जो भी मूवमेंट लेकर आता है उसका ऑपोजिट हमारा EUR USD, यानी कि यूरोप का यूरो और यूएस डॉलर, ये ये पेयर, और ऑस्ट्रेलियन डॉलर और यूएस डॉलर का पेयर, ये दोनों ऑपोजिट चलते हैं। तो डॉलर इंडेक्स के जैसे हम आपको ट्रेड्स देते हैं, टारगेट्स देते हैं, मूवमेंट बताते हैं, तो अगर डॉलर इंडेक्स ऊपर जा रहा है तो AUD USD में आप सेल साइड का उस टाइम पे ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो छोटे छोटे ट्रेड्स में एंट्री कीजिए, थोड़े थोड़े सी इन्वेस्टमेंट के साथ शुरू कीजिए और सेकेंड सोर्स ऑफ इनकम को आप अपनाइए। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक बटन पे क्लिक कीजिएगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम प्रॉफिट्स अर्न कीजिए। Okay investors, bye everybody, take care and keep on earning profits. Good night.